Good evening students, welcome है आपका मेरे इस चैनल Chemistry Point पर। स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम organic chemistry में जो इंपॉर्टेंट reagent होते हैं उनके बारे में जानकारी लेंगे कि उन reagent के क्या-क्या फॉर्मूले हैं, क्या उनके नाम हैं और किस लिए वो उपयोग में लिए जाते हैं या उनका यूज क्या होता है। तो देखिए स्टूडेंट्स, पहला जो reagent है वो है NOCl। NOCl यानी इसका जो रासायनिक नाम है वो है नाइट्रोसिल, नाइट्रोसिल क्लोराइड। इसका जो रासायनिक नाम है वो क्या है? नाइट्रोसिल क्लोराइड है, जिसे हम टिल्डेन अभिकर्मक के नाम से जानते हैं। NOCl को किस नाम से जाना जाता है? इसका जो फेमस नाम है वो है टिल्डेन अभिकर्मक, और ये बोर्ड परीक्षा में पूछा भी गया है। तो स्टूडेंट देखिए, नाइट्रोसिल जो यानी क्लोराइड है, नाइट्रोसिल क्लोराइड या टिल्डेन अभिकर्मक, ये किस लिए यूज आता है? ये एक डिग्री जो एमीन है एलिफेटिक, एक डिग्री एलिफेटिक एमीन, इसको एल्किल क्लोराइड या क्लोरोएल्केन में चेंज करने में उपयोगी होता है। इसके बाद दूसरा अभिकर्मक है आर टू जेड एन, यानी जिसे हम आर जेड एन आर भी लिख सकते हैं। इसका नाम है di alkyl, di alkyl zinc, di alkyl zinc, या इसे हम कहते हैं फ्रेंकलैंड अभिकर्मक। कौन सा अभिकर्मक? फ्रैंकलैंड अभिकर्मक। और ये जो अभिकर्मक होता है ये ऑर्गेनिक सिंथेसिस में यूज होता है, यानी कार्बनिक यौगिकों के संश्लेषण में। इसके बाद हम तीसरे अभिकर्मक की बात करें तो वो है R M G X, alkyl magnesium halide, या अगर यहां पर एलिफेटिक ग्रुप नहीं है, एरोमेटिक ग्रुप है, ये एल्किल ग्रुप था, और यदि एल्किल की जगह यहां पर एरिल समूह हो तो इसे बोलेंगे एरिल मैग्नीशियम हैलाइड। ये एल्किल मैग्नीशियम हैलाइड और ये एरिल मैग्नीशियम हैलाइड, इन्हें हम क्या बोलते हैं? ग्रिन्यार अभिकर्मक कहते हैं। ये भी एक महत्वपूर्ण अभिकर्मक है क्योंकि इसकी सहायता से भी हम कार्बनिक यौगिकों का संश्लेषण कर सकते हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण अभिकर्मक है स्टूडेंट्स। इसके बाद बात करें जो चौथा अभिकर्मक है वो है टू फोर डी एन पी, यानी two four di nitro, two four di nitro Phenyl hydrazine, two four dinitrophenyl hydrazine. देखिए स्टूडेंट, ये जो अभिकर्मक होता है ये कार्बोनिल यौगिकों की पहचान करने में सहायक होता है। इसकी जो स्ट्रक्चर होती है वो इस प्रकार की होती है। देखिए स्टूडेंट, इसकी जो कंप्लीट स्ट्रक्चर है वो ये है। ये फेनिल, ये फेनिल पर टू और फोर पोजीशन पर क्या है, ये टू और ये फोर पर क्या है, नाइट्रो। तो टू फोर डाइनाइट्रो फेनिल और ये है हाइड्रेजीन। अब जो कार्बोनिल यौगिक होते हैं वो इस अभिकर्मक के साथ क्रिया करके क्या बनाते हैं, जो व्युत्पन्न बनाते हैं वो नारंगी लाल ठोस होते हैं। यानी जो कार्बोनिल यौगिक हैं एल्डिहाइड और कीटोन, उनकी अभिक्रिया जब इस अभिकर्मक से होती है तो टू फोर डाइनाइट्रोफेनिल हाइड्रेजोन बनता है, जो कि नारंगी लाल ठोस होता है। और उस व्युत्पन्न के बनने से हमें पता लग जाता है कि वो जो यौगिक है वो एल्डिहाइड या कीटोन है, क्योंकि एल्डिहाइड और कीटोन जो होते हैं वो टू फोर डीएनपी परीक्षण देते हैं। अब हम नेक्स्ट बात करें A R S O two C L, arene sulphonyl chloride या C six H five S O two C L यानी बेंजीन सल्फोनिल क्लोराइड, और इसे हम हिंसबर्ग अभिकर्मक के नाम से जानते हैं। इसका क्या नाम है? हिंसबर्ग अभिकर्मक। इसके बारे में भी बोर्ड परीक्षा में एक नंबर का प्रश्न पूछा जा चुका है। हिंसबर्ग अभिकर्मक किसे कहते हैं? एरीन सल्फोनिल क्लोराइड को या बेंजीन सल्फोनिल क्लोराइड को क्या बोला जाता है? हिंसबर्ग अभिकर्मक कहा जाता है। और इस अभिकर्मक की सहायता से एक डिग्री, दो डिग्री और तीन डिग्री जो एमीन है उसका विभेदीकरण यानी पृथक्करण किया जाता है। एक डिग्री एमीन जो है वो हिंसबर्ग अभिकर्मक से क्रिया करके जो उत्पाद बनाती है वो उत्पाद क्षार में विलय होता है। दो डिग्री एमीन हिंसबर्ग अभिकर्मक से क्रिया करके जो उत्पाद बनाती है वो क्षार में अविलय होता है और तीन डिग्री एमीन की हिंसबर्ग अभिकर्मक से कोई क्रिया नहीं होती है। अब हम आगे चलते हैं छठे अभिकर्मक पर। यह है टॉलेन अभिकर्मक। टॉलेन अभिकर्मक जो होता है वो है अमोनियामय सिल्वर नाइट्रेट सॉल्यूशन, अमोनियामय सिल्वर नाइट्रेट विलयन, अमोनियामय सिल्वर नाइट्रेट विलयन को क्या बोलते हैं? अमोनियामय सिल्वर नाइट्रेट विलयन टॉलेन अभिकर्मक कहलाता है। और जो एल्डिहाइड होते हैं वो टॉलेन अभिकर्मक से अभिक्रिया करके क्या देते हैं? रजत दर्पण देते हैं, सिल्वर मिरर देते हैं। क्या देते हैं? रजत दर्पण, सिल्वर का अवक्षेप देते हैं। यानी जो एल्डिहाइड होते हैं वो टोलेन अभिकर्मक के साथ क्रिया करके रजत दर्पण बनाएंगे, सिल्वर मिरर बनाएंगे। और एल्डिहाइड और कीटोन में अंतर करने के लिए इस अभिकर्मक का उपयोग किया जाता है। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं फेहलिंग अभिकर्मक की। फेहलिंग अभिकर्मक जो होता है ये एक मिश्रण होता है जिसमें दो भाग होते हैं, एक है फेहलिंग विलयन ए और दूसरा होता है फेहलिंग विलयन बी। फेहलिंग विलयन जो ए है वो जलीय कॉपर सल्फेट का नीले रंग का विलयन होता है और फेहलिंग विलयन जो बी है ये होता है sodium potassium, sodium potassium tartrate, sodium potassium tartrate का रंगहीन क्षारीय विलयन, रंगहीन क्षारीय विलयन। और सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट को रोशेल लवण के नाम से भी जाना जाता है। अब हम आगे फेलिंग विलयन के बारे में और जानकारी ले लेते हैं कि फेलिंग जो अभिकर्मक होता है उसके दो भाग हैं और फेलिंग अभिकर्मक जो होते हैं उसकी सहायता से एल्डिहाइड और कीटोन में अंतर किया जाता है, क्योंकि एल्डिहाइड जो होते हैं वो फेलिंग अभिकर्मक का अपचयन कर देते हैं और जो कीटोन होते हैं वो फेलिंग अभिकर्मक का अपचयन नहीं कर पाते हैं। तो एल्डिहाइड और कीटोन में अंतर करने के लिए इस अभिकर्मक का यूज किया जाता है। इसके बाद हम बात करें शिफ अभिकर्मक की। शिफ अभिकर्मक जो होता है वो रोजेनलीन, रोजेनलीन हाइड्रोक्लोराइड के गहरे लाल रंग के जलीय विलयन, जलीय विलयन में SO2 gas, SO2 gas प्रवाहित करने से विलयन रंगहीन हो जाता है, रंगहीन हो जाता है। इसे हम क्या बोलेंगे? शिफ अभिकर्मक। क्या बोलते हैं? शिफ अभिकर्मक। यानी रोजलिनिन हाइड्रोक्लोराइड का गहरे लाल रंग का जो जलीय विलयन होता है, जब उसमें सल्फर डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित करते हैं तो उससे विलयन रंगहीन हो जाता है। इसे हम रंगहीन विलयन को क्या बोलेंगे? शिफ अभिकर्मक। और जो एल्डिहाइड होते हैं यानी आरसीएचओ, जब वो शिफ अभिकर्मक से, किससे? शिफ अभिकर्मक से क्रिया करते हैं तो शिफ अभिकर्मक का गुलाबी रंग जो होता है वो प्राप्त हो जाता है पुनः। तो एल्डिहाइड जो होते हैं शिफ अभिकर्मक के साथ क्रिया करके गुलाबी रंग का विलयन देते हैं और कीटोन ये परीक्षण नहीं देते। अब नेक्स्ट बात करें जोन्स अभिकर्मक की। जोन्स अभिकर्मक क्या होता है? Chromium trioxide CrO3 plus aqueous H2SO4 का मिश्रण, यानी क्रोमियम ट्राइऑक्साइड और जलीय जो सल्फ्यूरिक अम्ल है का जो मिश्रण होता है उसे क्या बोलते हैं? जोन्स अभिकर्मक। और इसकी सहायता से एक डिग्री एल्कोहल को, एक डिग्री एल्कोहल को कार्बोक्सिलिक अम्ल में और दो डिग्री एल्कोहल को कीटोन में, कीटोन में ऑक्सीकृत किया जाता है। तो जोन्स अभिकर्मक CrO3 plus aqueous H2SO4 का मिश्रण होता है, जिसकी सहायता से हम क्या कर सकते हैं? एक डिग्री एल्कोहल को कार्बोक्सिलिक अम्ल में और दो डिग्री एल्कोहल को कीटोन में ऑक्सीकृत कर सकते हैं। लास्ट जो महत्वपूर्ण अभिकर्मक है वो है फेंटन अभिकर्मक। फेंटन अभिकर्मक क्या होता है? फेरस सल्फेट और हाइड्रोजन परऑक्साइड का मिश्रण होता है। हाइड्रोजन परऑक्साइड और फेरस सल्फेट यानी आयरन सेकंड सल्फेट का जो मिश्रण है उसे क्या बोला जाता है? फेंटन अभिकर्मक। और फेंटन अभिकर्मक का यूज होता है एल्कोहलों के ऑक्सीकरण के लिए। किसके? एल्कोहलों के ऑक्सीकरण के लिए। और जब फेंटन अभिकर्मक प्रयुक्त करते हैं तो जो एल्कोहल होते हैं इनका ऑक्सीकरण संघनन डायमराइजेशन होता है, यानी एल्कोहल के दो अणु जुड़ते हैं और संघनन अभिक्रिया से वो एल्केन डाइओल में चेंज हो जाते हैं। किसमें? डाइओल में। एल्केन डाइओल का निर्माण होता है, यानी एल्कोहलों का ऑक्सीकरण होकर संघनन अभिक्रिया के फलस्वरूप डायमराइजेशन होगा, जिससे एल्केन डाइओल का निर्माण होता है। और एल्केन डाइओल यानी ऐसे एल्कोहल जिनमें दो OH समूह होते हैं उन्हें हम डाइओल या ग्लाइकोल कहते हैं। तो ग्लाइकोल का जो निर्माण होगा वो फेंटन अभिकर्मक की सहायता से मोनोहाइड्रिक एल्कोहलों से किया जाता है। तो स्टूडेंट, आज के इस लेक्चर में हमने इन 10 महत्वपूर्ण अभिकर्मकों के बारे में जानकारी ली। तो मुझे उम्मीद है मेरा आज का ये जो लेक्चर है ये आपको पसंद आया होगा। तो स्टूडेंट्स, आप मेरे इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ, अपने सहपाठी मित्रों के साथ, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और जिन स्टूडेंट्स ने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिए। धन्यवाद स्टूडेंट्स।